Hello friend, welcome to the channel Solution. यूं तो microscope के बारे में आपने बचपन से देखा हुआ है, दसवीं में, बारहवीं में, B pharmacy first second semester में आपने इसको कई बार देखा हुआ है। तो चलिए हम लोग एक बार क्या करते हैं, इस चीज़ को थोड़े अलग तरीके से देखने की कोशिश करते हैं। Microscope आपके B pharmacy third semester microbiology का एक हिस्सा है जो आपके थ्योरी में भी है और आपका प्रैक्टिकल में भी है। तो चलिए एक बार हम इसके basic parts और फंक्शन को देखते हैं, समझते हैं कि ये हर एक पार्ट कहता क्या है, कि उसका काम क्या है। सबसे पहले हम लोग microscope को देख लेते हैं। ये जो आप अभी आप microscope देख रहे हैं, ये एक compound microscope का एग्जाम्पल है। अगर आपसे वाइवा के लिए पूछा जाए तो आप इसके सीक्वेंस के बारे में शायद ही बता पाएं। तो हमेशा एक तरीका फॉलो करिएगा कि कभी भी microscope के या तो ऊपर से नीचे वाले पोर्शंस को ध्यान से समझते जाएं या नीचे से ऊपर की ओर बढ़ते जाएं। तो कोई भी एक तरीका आप फॉलो करके इसके basic पार्ट और उनके फंक्शन को अच्छे से एक्सप्लेन कर सकते हैं। चलिए मैं आपको इनके बेस से यानी कि नीचे से पार्ट्स के बारे में बात करते जाता हूं। यहां पे मैं आपको सिर्फ पार्ट्स के नाम बताऊंगा, इसके बाद एक और स्लाइड में इनके रेस्पेक्टिव काम के बारे में भी डिस्कस करेंगे। पहला जो पार्ट है हमारा, ये आपका बेस है। This is a base of microscope, जो कि इसको एक सरफेस प्रोवाइड कराता है। इस बेस के नीचे छोटे-छोटे रबर के गैस्केट लगे हुए होते हैं, या इसे हम लोग साधारण भाषा में बोलते हैं एंटी स्लिप रबर, जो कि इस ऑब्जेक्ट को यानी कि इस आपके microscope के बेस को आपके सरफेस पे स्टिक करा के रखता है और आपके हैंडलिंग के समय गलती से कोई जर्क लगे तो वो अपनी पोजीशन को डिस्प्लेस ना करे और आपका जो ऑब्जेक्टिव रखा हुआ है लेंस में ये डिस्टर्ब ना हो। हालांकि बहुत छोटे हैं, लेकिन आपको हर एक पार्ट के फंक्शन के बारे में मालूम होना अत्यंत आवश्यक है। इसके बाद जो दूसरा पार्ट आता है वो है हमारा मिरर। ये एक छोटा सा मिरर है, लेकिन इसका काम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके कई गुना बड़ा है। बचपन में आपने कभी न कभी ऐसे ही चीजों से खेला तो होगा। अब आपने आईना पकड़ करके लाइट के रिफ्लेक्शन को किसी दीवार पे, किसी व्यक्ति के चेहरे पे, किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे फोकस करते होंगे, प्रोजेक्शन करते होंगे। उसका काम वहां पे लाइट को रिफ्लेक्ट करना था। बिल्कुल सेम यहाँ पे जो हमारा मिरर लगा हुआ है, इसका भी काम आने वाली लाइट को आपके ऑब्जेक्टिव लेंस के पास रखे स्पेसिमेन के स्लाइड में ट्रांसफर करना है। इसका मतलब कैसे, मान लेते हैं कि ये आपका लाइट सोर्स है। इस लाइट सोर्स से आने वाली लाइट को अलग-अलग एंगल से जब आप इसको रिफ्लेक्ट करेंगे, आपके मिरर को सेट करेंगे, तो ये लाइट इस तरीके से रिफ्लेक्ट होते हुए आपके ऑब्जेक्टिव पे होते हुए आपके ऑब्जेक्टिव लेंस के थ्रू आपके आई पीस तक पहुंचाने में मदद करेगी, ताकि हम उस रखे गए स्लाइड में सैंपल को अच्छे से देख सकें। ये हो गया मिरर का फंक्शन। इस मिरर को आप टिल्ट भी कर सकते हैं, ऊपर नीचे अपने हिसाब से एंगल को चेंज कर सकते हैं। लेकिन एकदम और basic पार्ट लगा हुआ है इस मिरर के पीछे का ये सेक्शन, जिसे हम रैक के नाम से जानते हैं। ये एक छोटा सा पार्ट है जिसको यूज अगर हम करें तो आपके इस मिरर को अप या डाउन इस तरीके से मूव करने में हम इसको कर सकते हैं। सो ये मिरर को स्लाइड करने का मिरर स्लाइडर भी है बोल सकते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा और ऑब्जेक्ट है। आप लोग कभी भी छोटे चीजों को ध्यान नहीं देते हैं, लेकिन हर एक छोटे चीज का अपना एक बड़ा काम होता है। ये जो स्क्रू है इसका काम ये होता है कि आपके इसी जो microscope है इसके टिल्टिंग एक्टिविटी को सपोर्ट करे। अभी आप देखेंगे आने वाले टाइम पे ये जो बॉडी का arm है, ये microscope का arm है, इसकी मदद से हम microscope को स्लाइड कर सकते हैं, अपनी ओर झुका सकते हैं या अपने से दूर की ओर झुका सकते हैं। आपके टेबल के हाइट के ऊपर, आपके परफॉर्मिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर आपने इसको जैसा रखा है उसके अकॉर्डिंगली अपनी आँखों के पास लाने के लिए इसको आप या तो इस तरफ खींच करके अपनी ओर या इस तरफ ढकेल करके अपने से दूर लेके जा सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन द नीड. तो इसी को स्लो करने या इसी को फिक्स करने के लिए इस स्क्रू का यूज होता है। अगर आप इसको अलाउ करना चाहते हैं तो थोड़ा सा इसको लूज करेंगे, अदरवाइज अगर आपने बहुत ज्यादा लूज कर दिया तो ये भी सही नहीं है। तो डिपेंडिंग अपॉन द नीड इसको आप कम या ज्यादा स्क्रू को टाइटन या लूजन कर सकते हैं। अगला पार्ट अगर नीचे से ऊपर की ओर बढ़े तो ये जो आपको ब्लैक कलर का पार्ट दिख रहा है, दिस इज कॉल्ड स्टेज. जैसे हम किसी भी अपनी एक्टिंग के लिए, डांस के लिए, सिंगिंग के लिए, परफॉर्मेंस के लिए स्टेज क्या आवश्यकता होती है जिस पे हम खड़े होकर के अपनी परफॉर्मेंस को शो कर सकें। बिल्कुल यहाँ पे आपके ऑब्जेक्ट को जब हम स्लाइड पे रखेंगे तो उस स्लाइड के साथ उस ऑब्जेक्ट को जिस पे रखे जाएँ वो हमारा स्टेज कहलाता है। यहाँ पे स्लाइड का इमेज नहीं है, लेकिन यहाँ पे हम स्लाइड को इस तरीके से अगर रखेंगे तो एक पार्ट ये भी हो गया आपके microscope का कि this is now called as a slide. इस पे आपने ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो ये आपका स्लाइड कहलाएगा, दिस इज ग्लास स्लाइड. और यहाँ पे जो भी आपने स्पेसिमेन रखा हुआ है कि इसका सैंपलिंग मुझे देखना है, इसके बारे में स्टडी करनी है, इसकी माइक्रोस्कोपिक स्टडी करनी है, तो वहाँ पे आप रखेंगे। लेकिन अगर आपने अपने स्लाइड को एज सच ऐसा यहाँ पे रख दिया और कभी किसी दूसरे व्यक्ति को बुला करके उसका ऑब्जर्वेशन करा रहे हैं या अपने टीचर के असाइनमेंट को पूरा करने के बाद उनको विजुअलाइज करा रहे हैं, तो चांसेस काफी बढ़ते हैं कि ये जो स्लाइड है वो अपनी जगह से थोड़ा सा खिसक जाए। सो, ऐसा थोड़ा भी अगर खिसकेगा तो आपके जो ऑब्जर्वेशन सेट पॉइंट है वो बिगड़ सकते हैं। तो उसको उसकी जगह पे फिक्स करने के लिए, टेम्परेरी माउंट करने के लिए ये जो छोटे-छोटे आपको एसएस के क्लिप दिख रहे हैं ये कहलाते हैं हमारे स्लाइड क्लिप। तो ये छोटे से क्लिप ही हैं जिसको हम लोग यहाँ पे रखते हैं स्लाइड के ऊपर, तो वो स्लाइड अपनी जगह को मेंटेन रखता है। इसके बाद नीचे से ऊपर की ओर बढ़ें तो अगला जो पार्ट है आपको दिख रहा होगा इस तरह के छोटे-छोटे पार्ट, ये कहलाते हैं लेंस। लेंस तो ऊपर वाला भी कहलाएगा, लेकिन इस लेंस का एक अलग नाम है, that is called objective lens. तो जो ऑब्जेक्टिव लेंस है उसका नाम ऑब्जेक्टिव लेंस इसीलिए पड़ा क्योंकि ये जो लेंस है वो आपके ऑब्जेक्ट या स्पेसिमेन जिसको आप देखना चाहते हैं उसके पास है, या उसके पास होकर के उसका इमेज आगे कैरी फॉरवर्ड करने वाला लेंस है, इसीलिए इसको हम लोग ऑब्जेक्टिव लेंस कहते हैं। इस ऑब्जेक्टिव लेंस के पास जो जिसमें वो फिट बैठा हुआ है, ये जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हैं थोड़ा सा, ये उनका नोज पीस है। जैसे हमारे नाक में, नोज में दो नोस्ट्राइल्स होते हैं, बिल्कुल वैसा ही ये स्ट्रक्चर रिसेंबल करता हुआ नजर आता है। तो इसी के हिसाब से आप यहाँ पे magnification value को डिपेंडिंग अपॉन जितना भी आपको चाहिए आप लेंस को घुमा करके क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज घुमा करके अपने हिसाब का लेंस यहाँ पे रख सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल अगर जो लेंस लगा हुआ दिख रहा है आपको ये 10x का है और जो बगल वाला है वो आपका 25x का है, तो अगर आपको 25x की आवश्यकता होगी तो इसको आप घुमा करके 25x वाले लेंस को आपके स्पेसिमेन के जस्ट ऊपर लाकर रख सकते हैं। सो ये आपको अलाउ करता है कि किस लेंस की जरूरत आपको है उसको आप यहाँ पे लेकर के आए। इसके बाद इसी के पीछे छोटा सा एक हिस्सा होता है जिसको हम अपर्चर कहते हैं, जो लाइट को कितनी इंटेंसिटी का जाने देना है उसके हिसाब से अपनी माउथ है वो ओपन या क्लोज करता रहता है। यहाँ पे स्ट्रक्चर साफ नहीं दिख रहा, बस इसके बारे में हम किसी आने वाले पार्ट्स में और डिटेल से बात करेंगे। इसके बाद अगर आप ऊपर जाते हैं जस्ट इसी के, तो आपको एक छोटा सा स्क्रू और दिख रहा है। इस स्क्रू का जो फंक्शन है बेसिकली यूज नहीं किया जाता, वन टाइम सेट प्रोसीजर के लिए यूज करते हैं। ये आपका जो बॉडी ट्यूब है इसको अप या डाउन करने के लिए इस स्क्रू की मदद ली जाती है। अगर आपने इसे फुली टाइट कर दिया है तो ये मूवेबल नहीं होगा और इसे अगर आपने बहुत ज्यादा लूज कर दिया है तो वो एक जगह पे स्टेबल नहीं होगा। सो इसको बार बार छेड़ा नहीं जाता, एक बार सेट करने के लिए इसको यूज करते हैं, उसके हिसाब से ये कंटिन्यूसली चलता रहता है जब तक कि इसमें कोई प्रॉब्लम ऑटोमेटिक ना आ जाए। इसका काम जरूर जानिए आप, इसका काम है कि इसको फिक्स करके रखना, इसके शाफ्ट पे कंट्रोल करके रखना। अगला जो पार्ट है यहाँ पे आप देख रहे हैं, दिस इज कॉल्ड बॉडी, या इसे हम होलो बॉडी के नाम से भी कह सकते हैं, होलो बॉडी ट्यूब। चूंकि ये होलो वर्ड लिखा है इसका मतलब है कि ये खोखला, ताकि इसके अंदर से जो रेज निकलेंगी वो बिना स्कैटर्ड हुए यहाँ से आपके लेंस के थ्रू कंडेंस होते हुए आपके आई पीस तक पहुंचे और आपके ऑब्जेक्ट का एक इमेज आपकी आंखों पे बना सकें। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है बॉडी ट्यूब। अब इस बॉडी ट्यूब के बगल में मैंने आपको बताया था कि ये एक arm है जिसके थ्रू हम इसको टिल्ट कर सकते हैं, जिसको थ्रू हम लोग microscope को एक जगह से दूसरी जगह लेके भी जा सकते हैं। लेकिन इसके पास वाले हिस्से पे देखिए दो आपको छोटे-छोटे राउंड कलर के नोब नजर आ रहे हैं। This is first knob and this is second knob. इन दोनों को अगर साथ में कंबाइन करके बोलेंगे तो इन दोनों को हम बोलते हैं एडजस्टिंग नोब, यानी कि इसे आपकी बॉडी ट्यूब की हाइट को ऊपर या नीचे, या यूं कहूं कि आपके ऑब्जेक्टिव के पास या ऑब्जेक्टिव से दूर आप अपने हिसाब से अप या डाउन कर सकते हैं, जैसा रिक्वायरमेंट होगा उसके अकॉर्डिंगली। बेसिकली हम जब फोकस फिक्स करते हैं तो आपको इसको अपने हिसाब से शुरू में रैंडमली ऊपर नीचे करके एक फोकस पॉइंट को बनाना होता है। फोकस पॉइंट बनाने के लिए हमको काफी मात्रा में थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करना होगा, यानी कि थोड़ा जल्दी जल्दी बढ़ाना होगा। तो इसके लिए हम आपके इस कोर्स स्क्रू को यूज करते हैं, जो बड़ा होगा साइज में, बेसिकली इन जनरल तो वो ही होता है। तो जो साइज में या जो डायमीटर में बड़ा नॉब है वो आपका हमारा बेसिकली कोर्स स्क्रू कहलाता है, जिसको थोड़ा ऊपर करेंगे तो आप विजुअलाइज कर सकते हैं इस बॉडी ट्यूब का ऊपर नीचे जाना, यानी कि थोड़ा सा ज्यादा मात्रा में ऊपर नीचे होगा। जबकि उसके नीचे का जो लिखा हुआ है ये इज फाइन स्क्रू। फाइन मतलब होता है बहुत थोड़ा थोड़ा, बहुत स्लोली स्लोली ये मूव करते जाएगा, आप एकदम हल्का सा मूवमेंट नजर भी शायद आपको ना आए, उसके हिसाब से मूव करते जाते हैं। ये एक बार सेट हो जाने के बाद फोकस को और अच्छे से अचीव करने के लिए हम इसको यूज करते हैं।
तो ये दो मेन स्क्रू हो गए। इसके पीछे जो सिल्वर में आपको ये दिख रहा है this is also a shaft या रैक कह लीजिए, जो कि इस बॉडी ट्यूब को अप या डाउन करने में मदद करता है, जिसका कनेक्शन डायरेक्टली आपके फाइन और कोर्स स्क्रू के साथ जुड़ा हुआ होता है। आगे अगर हम बात करते हैं अगले पार्ट की ऊपर की ओर, तो ये जो आप हिस्सा देख रहे हैं ब्लैक का, ये आपका आई पीस है। आई पीस इसलिए क्योंकि ये जो है वो आपकी आंखों के पास होगा। आंखों के पास होने की वजह से इससे जब निकलने वाली लाइट आपकी आंखों में पड़ेगी तो आप इसके इमेज को डायरेक्टली देख सकते हैं। इसी के अकॉर्डिंगली हमने कहा ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसके थ्रू हम क्या हो सकता है, कैसे मूव कर सकते हैं, वो आसानी से देख सकते हैं। तो ये लगभग लगभग डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स हमने देखे, पार्ट्स के फंक्शन हमने देखे। आगे बढ़ते हैं। microscope के basic पार्ट और फंक्शन को जानने से पहले हम टर्मिनोलॉजी के बारे में जान लेते हैं। इस टर्म्स का मतलब क्या होता है ये भी जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो पहला जो टर्म है उसका मतलब है रेजोल्यूशन। रेजोल्यूशन मतलब एक एबिलिटी ऑफ लेंस की होती है जो दो basic डिटेल में डिफरेंशिएट कर पाए, वो हम उसको कहते हैं रेजोल्यूशन। तो चलिए मैं आपको रेजोल्यूशन का एक समझाने के लिए इमेज दिखाता हूं। ये इमेज आपको अच्छे से समझा दे ऐसा मैं उम्मीद करता हूं। ये जो आप अभी इमेज देख रहे हैं, क्या ये इमेज आपको क्लियर दिख रही है? क्या इस इमेज के जो basic डिटेल्स हैं कि इसके अंदर एक बटरफ्लाई है ऐसा आपको तो आभास हो रहा है, तो बटरफ्लाई का डिटेल्स आपको दिख रहे हैं क्या? इसके आसपास के फ्लावर के डिटेल आपको दिख रहे हैं क्या? लीफ डिटेल दिख रहे हैं क्या? और इसके यहाँ पे मैंने कुछ लिखा हुआ है, क्या उसको आप पढ़ पा रहे हैं? आप इसे नहीं पढ़ पा रहे हैं। इसका अगर resolution थोड़ा बढ़ा दिया जाए तो आपको कुछ इस तरीके की दिखेगी। तो आप पहले वाले में और अभी वाले में इजीली कंपेयर कर सकते हैं कि थोड़ा डिटेल आपको अच्छे से दिखने लग गया, बटरफ्लाई क्लियर हो गया और यहाँ पे कोई अल्फाबेट लिखे हैं ये भी आपको क्लियर हो गया। लेकिन अभी भी आप इसको पूरी तरह से क्लियर नहीं देख पा रहे हैं कि ये लिखा क्या है, उसके डिटेल्स आप अच्छे से नजर नहीं लगा पा रहे हैं। अब अगर ये लास्ट इमेज देखें तो आपको हर एक चीज क्लियर हो जाएगी, हर एक चीज आपको साफ-साफ दिखने लगेगी। यहाँ पे आप आसानी से देख सकते हैं कि ये कुछ फ्लावर्स हैं, ये बटरफ्लाई के एंटीनाज हैं और ये बटरफ्लाई के पंख में पाए जाने वाले कुछ basic डिटेल हैं। आप इनको काउंट भी कर सकते हैं और साथ में ये अल्फाबेट लिखा क्या है ये भी आप देख सकते हैं, जिसे हमने अपनी ये कैमरे से खींचा हुआ है। तो ये सब डिटेल आप देख पा इसीलिए रहे हैं क्योंकि यहाँ पे जो कैमरे का resolution है वो आपकी प्रीवियस इमेज की तुलना में काफी हाई है। दोबारा चाहें तो देखिए ये बीच का है, ये स्टार्टिंग का इमेज है जिसमें कुछ भी चीज क्लियर नहीं है, ये थोड़ा और क्लियर हुआ और इसमें सबसे क्लियर के फॉर्म में है। अब अगला जो टर्मिनोलॉजी है हमारा resolution के बाद वह है आपका इल्यूमिनेटर। इल्यूमिनेटर मतलब एक ऐसा सोर्स ऑफ लाइट जिसको यूज करते हुए हम अपने आपके ऑब्जेक्ट पे या स्पेसिमेन पे लाइट डाल सकें। ये लाइट फिर उसके थ्रू होता हुआ आपके आगे आकर के कंडेंस हो सके और फिर आई पीस में प्रोजेक्ट कर सके, जिसकी वजह से हम उस इमेज को देख सकते हैं। ये इन जनरल जैसा अभी आपके microscope में देखा वो मिरर है और अभी इलेक्ट्रॉनिक microscope में ये मिरर की जगह लाइट हो सकते हैं जो इल्यूमिनेट करेंगे, जो लाइट सोर्स निकालेंगे, तो वो हमारा कहलाएगा इल्यूमिनेटर। और मोस्ट ऑफ द केस हम इसमें टंगस्टन के वायर को यूज करते हैं, हेलोजन की गैस भरी हुई होती है, जिसके कारण से ये फ्लोरोसेंस ब्राइट व्हाइट कलर का लाइट निकलेंगे, जो कि ऑब्जेक्ट को देखने में आपकी मदद करेंगे। अगला जो हमारा पॉइंट है टर्मिनोलॉजी का, वो है हमारा फोकस। फोकस मतलब होता है केंद्रित करना, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पे आपका पूरा ध्यान सेंटर पे लेकर के आना, यही कहलाता है हमारा फोकस। उसके बाद आप अपने ऑब्जेक्टिव लेंस की डिस्टेंस को अप डाउन करके मूव करते रहते हैं जब तक कि एक शार्प इमेज नहीं दिख जाता। सो अप या डाउन करके जिस पर्टिकुलर पॉइंट पे आप अपने इमेज को क्लियरली देख पाते हैं, वो पॉइंट हमारा फोकस पॉइंट कहलाता है। बहुत ईजी इस एग्जाम्पल से हम भी देख सकते हैं कि जब कभी भी आप अपने किसी चीज़ों को सेट कर रहे होते हैं, क्लियरिटी को सेट कर रहे होते हैं, जैसे पुराने ज़माने की बात करें रेडियोज़ को, तो रेडियो में घुमाने का एक सिस्टम हुआ करता था जिसमें आप फ्रीक्वेंसी मैच करते हैं, तो थोड़ा बहुत ऊपर नीचे करने से आवाज़ आती है बट क्लियर आवाज़ नहीं आता, बट एक सम शार्प पॉइंट पे टच करने पे उसकी आवाज़ रेडियो की काफ़ी अच्छी आती है। तो वो उसके रेस्पेक्ट में हम बात करें, ट्यूनिंग के रेस्पेक्ट में, और यहाँ पे इमेज के स्टेबलाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो यही हमारा फोकस पॉइंट कहलाता है। अगला जो टर्म है वो बैक्टीरिया है। I don't think इसको रिक्वायर्ड है समझाने के लिए। ये एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है जो डिफरेंट डिफरेंट शेप के हो सकते हैं। इन्हीं के शेप और उनके फंक्शन को समझने और देखने के लिए हम microscope की स्टडी करते हैं। The next term is calibration, जो कि आपकी केमिस्ट्री में एनालिटिकल पार्ट में काफी अच्छे से समझा होगा आप लोगों ने। उसी तरीके से हमारे microscope में हर एक चीजों को चेक करके देखना कि हर चीज पर्टिकुलर सिस्टम पे काम कर रही कि नहीं, आई पीस, आपके जो ऑब्जेक्टिव लेंस हैं वो सब कुछ ओके हैं या नहीं, ये इसको चेक करना हमारा कैलिब्रेशन कहलाता है। अगला जो टर्म है हमारा वो है सेल। सेल के बारे में आप जानते हैं, it is a basic functional and structural unit of life. हमारी बॉडी काफी सारे पार्ट से मिलकर बनी होती है और हर एक जो पार्ट हमारी बॉडी का है उसका basic यूनिट अगर आप देखेंगे तो वो डेफिनेटली हमारा सेल ही होगा। इसके बाद अगला microscope का टर्म है वो है focal distance. What is the meaning of focal distance? पहले इस लाइन को पूरा पढ़ लें, समझ में आ जाएगा आपको। The distance between the end of an objective and the surface of the specimen. ये आपका ऑब्जेक्टिव लेंस का एंड है और ये सरफेस ऑफ द स्पेसिमेन जिसको देखना चाहते हैं, तो इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो आपका फोकल डिस्टेंस कहलाएगा। फोकल पॉइंट कहने का मतलब है in microscope the magnification increase, the focal distance decrease. Magnification मतलब उसके एग्जैक्टली क्वालिटी में इंक्रीज होना, तो जैसे डिक्रीज होगा वैसे रेस्पेक्टिवली बढ़ते जाएँगे। मैक्रो का मतलब होता है साइज में बड़ा होना, जो आप लोग जानते हैं, और माइक्रो का मतलब होता है साइज में छोटा होना। That is why we are studying microbiology. उसके बाद है वर्किंग डिस्टेंस। वर्किंग डिस्टेंस मतलब the distance between the specimen जिसको आप देखना चाहते हैं एंड द ऑब्जेक्टिव लेंस, जिस ऑब्जेक्टिव लेंस में आप बात कर रहे हैं। This distance allow the movement of objective. इसके ये डिस्टेंस है, इसी के बीच में आप अपने ऑब्जेक्टिव को मूवमेंट के लिए अलाउ कर सकते हैं। इसके हिसाब से हम उसको magnification value और या आगे जाकर के लेंस कौन सा यूज करना है उसको डिसाइड करेंगे। फिर आखिरी में जो वर्ड आता है वो आता है आपका जूम। इससे तो आप सब भली भांति परिचित हैं, मोबाइल में यूज करते हैं। एक ऐसा नॉब है बेसिकली जो आपके लेंस के पास या लेंस के दूर जाने को कंट्रोल करता है। कई बुक्स में इसे जूम के नाम से दिया गया है और कई बुक में इसे एडजस्टिंग नॉब के नाम से देते हैं। तो ये दोनों का मतलब एक इसलिए है क्योंकि ये दोनों पास ला करके आपके ऑब्जेक्ट को अच्छे से दिखाने में आपकी मदद करते हैं। That is why these are considered as a zoom button, otherwise this is just a adjusting knob. अब एक बेसिक चीज मैं आपसे शेयर करना चाहूंगा। अगर हम कोई चीज को पहले से देख पा रहे हैं, ये जो ऑब्जेक्ट देख रहे हैं, छोटा सा ऑब्जेक्ट, इसे हम पहले से ही देख पा रहे हैं, बट यहाँ पे पहले से देख पाने को अगर हम microscope से यूज करके हुए देखें तो वह आपके साइज को बड़ा दिखाएगा। तो this is not exactly meaning of microscope, this is a zoom, या जिसको हम लोग बोल सकते हैं मैग्नीफाइंग। बट microscope के रेस्पेक्ट में अगर हम बात करें तो इस सर्कल के अंदर जो चीजें आपको दिखाई नहीं दे रही, आपको अब कोई भी ब्लैक डॉट नहीं दिख रहा, लेकिन इसको अगर आप microscope से रखेंगे और उसके बाद आपको इस तरह का कोई सर्कल दिखेगा microscope के अंडर, तो आप उसे बोल सकते हैं कि ये आपका microscope का काम है। आगे बढ़ें तो हम उसके पार्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। ये जो आई पीस है, पहला पार्ट अगर ऊपर से नीचे की ओर आएंगे तो पहला पार्ट आपको मिलेगा आई पीस। इसका काम होता है कि आपकी आंखों के पास के लेंस में ये एक ऐसा इमेज जनरेट करे जो कि नीचे लाइट के थ्रू स्पेसिमेन से होता हुआ ऑब्जेक्टिव लेंस के द्वारा फोकस किया हुआ आपकी आंखों तक पहुंचे, तो वो लेंस जो कि फाइनल इमेज आपकी आंखों तक प्रोजेक्ट करेगा वो आपका आई पीस कहलाता है। बेसिकली आई पीस में depending upon the microscope to microscope ये एक आई पीस या दो आई पीस लेंस के साथ उसका होल्डर भी हो सकता है। सो ये कंपनी टू कंपनी वेरी करेगी। इस लेंस की magnification value का हम एक्स के पॉइंट से डिनोट करते हैं, ten x, five x, fifteen x, twenty x, twenty five x, fifty x, hundred x, etcetera etcetera. ये जो x है वो उसको दिखा रहा है कि वो उस ऑब्जेक्ट को कितना गुना बढ़ा करके आपको दिखा रहा है। यानी कि अगर कोई ऑब्जेक्ट एक सेंटीमीटर का है जस्ट फॉर एग्जांपल, और उसमें आपने टेन एक्स का लगाया हुआ है तो वो आपको दस गुना यानी कि दस सेंटीमीटर बना करके देगा। सो अगर आप दस एक्स का ऑब्जेक्टिव लेंस रखते हैं और दस एक्स का आई पीस रखते हैं तो फाइनल जो ऑब्जेक्ट हमारा बनेगा वो दस इंटू दस is equal to hundred x, यानी कि एक सेंटीमीटर का आपको हंड्रेड सेंटीमीटर के अप्रॉक्सीमेटली दिखाएगा। ये होता है एक्स का मतलब। इसके बाद बॉडी ट्यूब, इस बॉडी ट्यूब जो मैंने आपको दिखाया वो अलाउ करता है लाइट को कि वो लाइट को जो लाइट सोर्स से निकला हुआ है, जो स्पेसिमेन के बीच से होकर गुजरा हुआ है और वो आगे जाकर के ऑब्जेक्टिव लेंस के थ्रू एक जगह पे फोकस हुआ है, इनको पूरा अलाउ करे, ट्रैवल करे, स्कैटर ना होने दे, एक पर्टिकुलर जगह से उनको अलाउ करे ताकि फाइनली वो आगे जा करके आपकी आई पीस में प्रोजेक्ट हो सके और आपकी आंखों के द्वारा देखा जा सके। arm की बात की थी मैंने, तो जो आपको इस तरह का कर्वेचर दिख रहा था वो हमारा arm है जिसको हम एडजस्ट कर सकते हैं और जिसको हम लोग microscope को लेके एक जगह से दूसरी जगह भी जा सकते हैं। So this is called finally arm. इसके बाद कोर्स फोकस है।
फोकस को कंट्रोल करने वाले जो नॉब हैं वो दो हैं, मैंने आपसे डिस्कस किया, एक कोर्स है और दूसरा होता है फाइन। सो कोर्स में अगर आप इसको नॉब को यूज करेंगे फोकस करने के लिए तो थोड़ा डिस्टेंस ज्यादा ज्यादा ट्रेवल करेगा, मूवमेंट उसका ज्यादा होगा। जबकि अगर हम बात करते हैं फाइन फोकस की तो बहुत शॉर्ट में, एकदम शार्प, ऐसा माइन्यूट स्पेसिमेन के पास या दूर जाएगा जिसको मेरे ख्याल से आप सुपरफिशियली अपनी आंखों से नहीं देख पाएंगे। एकदम हल्का हल्का मूवमेंट होता है जिसको आप लोग आई पीस में आंख रखकर ही महसूस कर सकते हैं कि कुछ चीज़ें फोकस हो रही है, कोई जो ऑब्जेक्ट है आपको वो थोड़ा सा और क्लियर हो रहा है। That is called fine focus. एकदम छोटा जो नॉब होगा वो आपका फाइन फोकस है। इसके बाद नोज पीस है जहां पे हमारे जो ऑब्जेक्टिव लेंस हैं वो यहाँ पे फिट होते हैं। ये depend upon the company to company संख्या में दो या तीन हो सकते हैं। जैसे अभी आपने देखा उसमें दो लेंस लगे थे और एक लेंस लगने की जगह थी, तो ये हमारे नोज पीस कहलाएंगे। इसके बाद अगला जो है वह है आपका ऑब्जेक्टिव लेंस, एक ऐसा लेंस जो कि आपके ऑब्जेक्ट के पास होगा और ऑब्जेक्ट के थ्रू निकलने वाले लाइट को अपने थ्रू पास होने देगा और काफी अच्छा इमेज बनाएंगे जिसको फाइनली हम आई पीस से देख पाएंगे। तो ऑब्जेक्ट के पास वाला lens that is called objective lens. Finally है स्टेज, यानी कि जहां पे हम microscope में आपके स्लाइड को रखेंगे और उस स्लाइड में जहां पे हम सैंपल को रखेंगे। स्टेज प्लेट, स्टेज प्लेट बिल्कुल एक प्लेट है, ऊपर में होता है, कई बुक्स में आप देखेंगे कई जगह इसको आप दिखाया भी जाता है, but most of the case आज इसको ज्यादातर यूज नहीं करते हैं। स्टेज प्लेट में हम स्टेज में बेसिकली एक ग्लास प्लेट रखा करते थे पहले, ताकि उसको वहां पे हम बेसिक सपोर्ट प्रोवाइड कर सकें। आजकल काफी कम जगह ये देखने को मिलता है, तो ये एक, एक एक्सटिंक्टेड पार्ट हो गया। इसके बाद अगला है स्टेज क्लिप। स्टेज क्लिप का जो काम है वो आपके स्लाइड को जिसमें आपने सैंपल रखा हुआ है उसको एक जगह पे फिक्स रखने का काम करेगा। स्लाइड मतलब ग्लास स्लाइड है जिसमें हम अपने ऑब्जेक्ट को रखेंगे ताकि इसके थ्रू ऑब्जर्वेशन कर सकें। अपर्चर जिसके बारे में मैंने बात की थी कि वो कंट्रोल करता है कि कितने मात्रा में लाइट को आने देना है। बेसिकली एक प्रकार से ये होल है जो खुलता और बंद होता है। जैसे ही मान लें ये स्ट्रक्चर है तो ये अपर्चर थोड़ा खुला है तो इसमें से कम मात्रा में लाइट को जाने देगा। ये तब यूज होता है जब बाहर लाइट ज्यादा हो, जबकि इसका वाइस वर्सा अगर देखें बाहर लाइट कम है तो ये अपना अपर्चर ज्यादा खोल करके ज्यादा मात्रा में लाइट को अंदर जाने देता है। तो ये उसके काम करने के तरीके हैं। डायफ्राम आपके स्टेज के नीचे होते हैं, डिफरेंट साइज के इसमें होल होते हैं जो कि अमाउंट ऑफ लाइट और उनके कॉन्टेक्ट टाइम को ये चेंज करने में मदद करते हैं। ये वेरिएबल है और आपके जो microscope के टाइप के अकॉर्डिंगली। अगला है मिरर। जैसे ये मान लीजिए कोई मिरर है, इस तरह से आपने प्रोजेक्ट किया हुआ है, यहाँ से सनलाइट है या कोई आर्टिफिशियल लाइट है जो आ रही है, तो यहाँ से लाइट आने वाले को इस तरीके से ये मूव कराएगी, ये रिफ्लेक्ट कराएगी। तो यहाँ पे मिरर आपके लाइट को आपके सैंपल पे प्रोजेक्ट करेंगे जिससे हम इजीली देख सकते हैं। सब स्टेज बेसिकली अभी नहीं है, लेकिन किसी किसी जगह में इल्यूमिनेट करने वाले लाइट सोर्स के नीचे बेस प्रोवाइड करता है। और बेस जो आपने देखा वो एक प्रकार से microscope का इस तरह से पाया है जिसमें microscope टिका हुआ होता है, तो ये आपका बेस कहलाएगा।
लेग्स की बात करें तो ये लेग कहलाते हैं, बस ये दोनों एक ही साथ पाएंगे, अलग-अलग ज़्यादातर इसको कंसिडर नहीं करते हैं। तो ये हो गया हमारा कुछ basic parts and function of compound microscope. So friend, that's all for today. Thank you very much for watching this video. अगर आप आने वाले समय में वीडियोस देखना चाहते हैं फार्माकोलॉजी के अलावा दूसरे सब्जेक्ट के, तो उस फार्माकोलॉजी को कॉन्सेप्ट को समझने के लिए आप Pharmacy डिक्शनरी को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपका इंटरेस्ट होगा तो। Otherwise keep with Solution Pharmacy. Thank you, thank you very much for watching this video again.